So hello and welcome back to my channel the Education Hub. तो आज है हमारा डे थर्टीन हमारी करिकुलम पेडागॉजी एंड इवैल्यूएशन की सीरीज़ का। और जो हमारा आज का टॉपिक है वो है स्टूडेंट सेंटर्ड अप्रोच में हम आज पढ़ेंगे डिस्कवरी मेथड। यानी हम कुछ दिनों से पढ़ रहे हैं कि हमें बच्चों को पढ़ाने के लिए किन किन मेथड्स का यूज़ करना चाहिए। तो हर एक मेथड पे मैंने सेपरेट वीडियो बनाई है। लास्ट वीडियो मैंने बताई थी कि कंस्ट्रक्टिविस्ट मेथड क्या होता है और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि डिस्कवरी मेथड क्या होता है। ठीक है, तो डिस्कवरी मेथड एक इंक्वायरी बेस्ड लर्निंग मेथड है जिसमें हम पूछताछ कर कर, खोजबीन कर कर एक आंसर पे आते हैं, नतीजे पे आते हैं। ठीक है, और इसमें जो लर्नर होता है, जो भी स्टूडेंट है या जो भी कोई लर्नर है, वो अपनी नॉलेज को खुद कंस्ट्रक्ट करता है, फाइंडिंग्स करके वो अपनी नॉलेज को खुद कंस्ट्रक्ट करता है। ठीक है, अब देखिए इसके क्या फीचर्स हैं डिस्कवरी मेथड के। सबसे पहला है कोलैबोरेटिव प्रॉब्लम सॉल्विंग, यानी कि इसमें डिस्कवरी मेथड में हम जर्नली ग्रुप बनाते हैं, इसमें दो से छः बच्चे कम से कम होने चाहिए। तो वो सारे बच्चे बच्चे आपस में मिलकर डिस्कस कर कर, डाटा को कलेक्ट कर कर, डाटा को एनालाइज कर कर मिलकर एक प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। इसी वजह से इसका नाम है कोलैबोरेटिव, यानी कि किसी के साथ मिलकर प्रॉब्लम सॉल्व करना। फिर है hands on learning. Hands on learning का मतलब है खुद अपनी नॉलेज को कंस्ट्रक्ट करना, खुद करके कुछ सीखना। फिर है गाइडेड डिस्कवरी। गाइडेड डिस्कवरी मतलब ये जो बच्चों को डिस्कवर करने का मौका दिया है कि आपको ये ढूंढना है, वो ढूंढना है, वो किसने दिया है? वो टीचर ने दिया है, यानी टीचर ने उन्हें गाइड करा है। ठीक है, टीचर उन्हें समझाएगी, उनको क्लूज़ देगी, उनकी स्कैफोल्डिंग करेगी, उसके बाद ही बच्चे डिस्कवरी करेंगे। इस वजह से ये गाइडेड डिस्कवरी भी कहलाती है, गाइडेड लर्निंग भी कहलाती है। रिफ्लेक्शन एंड कनेक्शन, यानी जो बच्चे अपने आसपास देखेंगे, ऑब्जर्व करेंगे, लर्न करेंगे, उन्हें कनेक्ट कर कर वो एक कंक्लूजन पे आएंगे। फिर है लर्नर अकाउंटेबिलिटी, यानी जिसमें लर्नर है वो अपने हिसाब से खुद डेस्टिनेशन चूज़ करेगा, कौन सी जगह जाना है, कैसे क्या ढूंढना है, खुद करेगा। तो इसमें जो लर्नर है वो जिम्मेदार होगा। ठीक है, लर्नर अपनी फाइंडिंग्स के लिए खुद जिम्मेदार होगा। अब देखिए difference between traditional learning and discovery learning. Traditional learning मतलब हम पहले बच्चों को कैसे सिखाते थे और आज डिस्कवरी मेथड के थ्रू बच्चे को कैसे सिखाते हैं। तो देखिए जो पहले बच्चों को हम सिखाते थे उसमें बस बच्चों को नॉलेज दे दी, उनके माइंड में नॉलेज भर दी। लेकिन डिस्कवरी मेथड हमें बोलता है कि बच्चों को अपनी लर्निंग को खुद कंस्ट्रक्ट करना चाहिए। पहले क्या होता था, टीचर जो था, टीचर का मेन रोल होता था और वो सारी नॉलेज बच्चों को देती थी। यहाँ पे टीचर का रोल क्या है डिस्कवरी मेथड में, फैसिलिटेटर का, जहाँ बच्चों को हेल्प चाहिए होगी वहाँ पे वो उनको हेल्प करेगी। फिर है अप्रोच फॉलोड, कौन सी अप्रोच करते हैं इसमें, डिडक्टिव अप्रोच करते हैं। डिडक्टिव अप्रोच मतलब पहले टीचर उन्हें एक टॉपिक समझाएगी, ठीक है, एक टॉपिक के बारे में बताएगी कि नाउन ये होती है, फिर एग्जाम्पल्स देगी। लेकिन डिस्कवरी मेथड में इंडक्टिव अप्रोच यूज़ होती है, जैसे इसमें पहले एग्जाम्पल्स दिए जाते हैं उसके बाद हम उस टॉपिक को बताते हैं। जैसे हमने बच्चों को बोला आप किसी भी चीज़ का नाम बताओ, कुछ बच्चे प्लेस का नाम बताएंगे, कुछ नेम बताएंगे किसी इंसान का, कुछ एनिमल्स का बताएंगे, फिर हम उन्हें बताएंगे कि किसी भी चीज़ के नाम को हम नाउन्स कहते हैं। ठीक है, तो ये होता है इंडक्टिव मेथड।
फिर है कि कम्युनिकेशन थ्योरी बेस्ड होती है, मतलब बोल कर, लेकिन डिस्कवरी मेथड में जो हमारी लर्निंग है वो एक्सपीरियंस के बेस होगी। स्टूडेंट्स का इसमें बहुत कम रोल होता है ट्रेडिशनल मेथड में, लेकिन आज जो हम डिस्कवरी मेथड यूज़ करते हैं उसमें स्टूडेंट का मेन रोल होता है, ठीक है। और ये जो पहले वाला मेथड था, एक तो इसका स्कोप बहुत कम है, ज़्यादा जगह ये यूज़ नहीं हो सकता, और इसमें हम बच्चों के बस मेन आंसर पे फोकस करते थे, कैसे सीखा, क्या कौन कौन से मेथड से सीखा, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। लेकिन डिस्कवरी मेथड में क्या प्रोसेस है, कैसे सीखा, क्या क्या उससे दिक्कतें आई, उन सब चीज़ों पे फोकस करता है और इसमें फीडबैक भी मिलता है और अच्छा फीडबैक इसमें हमें मिलता है डिस्कवरी मेथड में। अब जैसे कुछ एग्जाम्पल्स हैं, जैसे मैंने अभी डिस्कवरी मेथड का आपको एक एग्जाम्पल दिया था। अब दूसरा एग्जाम्पल ये है, बच्चों को जैसे जो टेक्स्ट बुक का एग्जाम्पल है मैं वही यूज़ कर रही हूँ कि बच्चों को हमें ये सिखाना है कि जो मेटल्स हैं ना वो एक्सपैंड होते हैं अगर हम उसको हीट करेंगे, गर्म करेंगे मेटल्स को, तो हम बच्चों को ये भी बोल सकते हैं कि आप अपने आसपास जाओ जहाँ मेटल का काम होता है, उन्हें ऑब्जर्व करो, अपने पेरेंट्स से पूछो, किसी बड़े से पूछो या रिसर्च कर कर लाओ कि क्या ऐसा सच में होता है, ऑब्जर्व करो और फिर अपने कंक्लूजन बताओ। और हम उसको कैसे और मेटल से क्या और प्रॉपर्टीज़ होती हैं ये भी आपको आइडेंटिफाई करनी है। तो ये होता है कुछ एग्जांपल डिस्कवरी मेथड के, जिसमें बच्चे खुद जो हैं डिस्कवर करेंगे एक पर्टिकुलर टॉपिक पे कि वो कैसे क्या हुआ। टीचर्स बस उन्हें गाइड करेंगे, जैसे टीचर ने एक टॉपिक दे दिया उसके ऊपर बच्चे वर्क करेंगे, ठीक है। अब एडवांटेजेस क्या हैं, फ़ायदे क्या हैं डिस्कवरी मेथड के। सबसे पहला तो इसमें डीप लर्निंग होती है, बच्चे बहुत डीप में सीख जाते हैं और डीप में सीखते हैं क्योंकि उन्होंने खुद देखा है, और जो चीज़ हम खुद देख के या खुद एक्सपीरियंस करके करते हैं वो हमें हमेशा लाइफ टाइम याद रहती है, लास्टिंग लर्निंग होती है उसमें, मतलब हमें आगे तक वो याद रहेगी। फॉस्टरिंग ऑफ थिंकिंग प्रोसेस, हमारा दिमाग जो है वो और अच्छे से काम करेगा। रियल कंटेक्स्ट में उन्होंने जो चीज़ देखी है तो वो समझ पाएगा कि जो हमारी टेक्स्ट बुक में लिखा है वो रियल लाइफ में भी एप्लीकेबल है। मोटिवेशनल लर्निंग होगी, बच्चों को अच्छा लगता है, ऐसे मोटिवेट होते हैं बच्चे, इंटरेस्ट लेके पढ़ते हैं, सोशल बॉन्ड बनता है बच्चों का, क्योंकि वो मिलजुल के एक साथ काम कर रहे हैं, इस वजह से उनकी सोसाइटी के साथ भी बॉन्ड अच्छा होता है। जैसे वो पेरेंट्स से पूछेंगे उनके साथ बॉन्ड अच्छा होगा, वो किसी ग्रुप में मेंबर है, जैसे टीचर ने चार पांच बच्चों का ग्रुप बनाया था तो उस ग्रुप के साथ भी उनका बॉन्ड अच्छा होगा, तो इससे सोशल बॉन्ड भी डेवलप होता है और साथ साथ में बच्चों की क्रिएटिविटी भी डेवलप होती है, सारी बच्चों की सेंसेस का भी यूज़ होता है। फिर है इसकी कुछ कमियां भी है, जैसे कि एक बहुत टाइम कंज्यूमिंग मेथड है, ज़्यादा टाइम लगता है एक टॉपिक को हमें इसे समझाने के लिए, और ये जूनियर स्टूडेंट्स के लिए मुश्किल होता है। जैसे हमें बच्चों को कुछ बताना है तो हम छोटे बच्चों को हम नहीं बोल सकते पाँच या छः साल के बच्चों को कि आप ऐसे डिस्कवरी करके आओ, ऑब्जर्व करके आओ, पेरेंट्स से पूछ के आओ, बच्चा नहीं कर पाएगा। इसी वजह से ये एक डिफ़िकल्ट अप्रोच भी कही जाती है कहीं ना कहीं। हाँ, इसमें हम जो बड़े बच्चे हैं उनके साथ तो ये यूज़ कर सकते हैं, लेकिन डिफ़िकल्ट हो जाता है छोटे बच्चों के साथ। इसमें इनिशियल बेस रिक्वायर है, यानी बच्चे को पहले से कुछ ना कुछ नॉलेज आनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि बच्चों को मेटल्स के बारे में नहीं पता, बच्चों को हीटिंग के बारे में नहीं पता, तो अगर बच्चे को मेटल और हीटिंग के बारे में नहीं पता तो वो ये कैसे बता पाएंगे कि मेटल जो हैं हीट करने पर एक्सपैंड होते हैं। ठीक है, तो इसमें इनिशियल बेस चाहिए। और मेन बात, चलो बच्चे भी थोड़े बड़े हो गए, ठीक है, हमने टाइम भी है हमारे पास, बच्चे भी बड़े हैं, टाइम भी है, बच्चों का बेस भी बना हुआ है, लेकिन अगर ट्रेन टीचर है ही नहीं, टीचर को बच्चों को गाइड करना आता ही नहीं है, फैसिलिटेट करना आता ही नहीं है, तो किसी भी चीज़ का कोई यूज़ रहेगा ही नहीं। तो सबसे बड़ा कंस्ट्रेंट यही है, लैक ऑफ ट्रेन टीचर्स। तो आज की इस वीडियो में हमने पढ़ा कि डिस्कवरी मेथड क्या होती है, पहले के मेथड से कैसे बेनिफिशियल है, क्या इसके एडवांटेजेस है, क्या डिसएडवांटेजेस है। होप है आपको वीडियो समझ आई होगी। अगर आपके कोई भी डाउट होते हैं तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या टेलीग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में मेंशन किया हुआ है, आपको मेरे चैनल पे भी मिल जाएगा, वहाँ पे भी आप जाके देख सकते हैं। And if you like watching the Education Hub videos तो do subscribe to my channel. Thanks for watching.